दोस्तों नमस्कार, आज हम बनाएंगे दही के पकोड़े। जी हाँ, ठीक सुना आपने, दही के भी पकोड़े बन सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं हम। सबसे पहले हम एक बर्तन लेंगे, कटोरा टाइप, पीतल के अलावा किसी भी धातु का हो सकता है ये। एक साफ कपड़ा धुला हुआ, सूती का कपड़ा हो और महीन हो तो बहुत ही बेहतर। उसके बाद इसको इस तरह इस कपड़े में हम दही डाल देंगे और इसकी एक पोटली नुमा बनाकर इसको हम हल्का सा निचोड़ेंगे, ज़्यादा नहीं निचोड़ना है, अपने आप जितना पानी निकले उतना बढ़िया। देखिए किस तरह पानी निकल रहा है, इतना पानी तो दही में होता ही है। इसके बाद हम एक पोटली में इसको रात भर के लिए लटकाएंगे, कम से कम छः सात घंटे हो तो बहुत ही अच्छा। ये हमने सामान लिया, इसमें Chawal ka aata, Hari mirch कटी हुई, Lal mirch powder, Hari ilaychi powder, chaat masala, ajwain, Kala namak, हल्दी पिसी हुई, Kali mirch powder, Dahi तो हमने ली हुई है, Hari mirch की चटनी, लाल मिर्च चटनी और Sarson ka tel. तो आइए शुरू करते हैं। मसालों को हम अलग साइड में रख देते हैं। एक पतीला लेकर जो हमने रात भर सुखाने के लिए दही को रखा था, उस पोटली को खोलेंगे। बहुत ही देसी टाइप की खुशबू आ रही है और देखिए हमारी दही कैसी बन गई है। ये देखिए पनीर नुमा बन गई है, पनीर नहीं है लेकिन है ही दही। इसको हम पतीले में निकाल लेंगे और किसी चम्मच की सहायता से इसको हम दबाएंगे हल्का सा, जैसे गूंदा हुआ आटा होता है वैसा हम इसको बना लेंगे। देखिए कुछ इस तरह, बहुत ही बड़ी बेहतर। इसके बाद हम इसमें Chawal ka aata डालेंगे। दोस्तों क्वांटिटी के बारे में अक्सर जैसे मैं कहता हूँ, आप प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, आप वहाँ से देखें और किसी चम्मच की सहायता से इसको ऐसा मिला दें कि पता ही ना लगे इसमें दही है या पानी। ऐसे मिलाएं, अच्छी तरह मिला दें बिल्कुल।
इसके बाद हम अपना जो सामान था हमारा मसालों का वह डालेंगे, जिनके बारे में मैंने पहले ज़िक्र किया है, हम वो सारा सामान डालेंगे। दोस्तों ध्यान रहे, इसमें अभी हमने Kala namak नहीं डालना है, वो हम बाद में डालेंगे। थोड़ा सा अलग तरीका। दोस्तों बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये और खाने में तो लजीज होते ही हैं और बहुत जल्दी हजम होने वाली एक ये रेसिपी है। सारे मसाले डालने के बाद इसे चम्मच की सहायता से हम अच्छी तरह से मिला लेंगे और थोड़ा सा पानी डालना है। दोस्तों पानी का हमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, पानी ज़्यादा हो गया तो सारा मामला ख़राब हो जाएगा। थोड़ा सा पानी डालें, आप दो या तीन बार करके भी डाल सकते हैं, बस ध्यान रखना है कि ज़्यादा ना हो। और इसको अच्छी तरह से हम मिला देंगे। एक बड़ा चम्मच ले लेते हैं, उसकी मदद से हम इसे अच्छी तरह मिलाएं, मिलाएंगे। पानी थोड़ा कम लग रहा है तो मैं थोड़ा और डाल रहा हूँ, आठ दस बूंदें होंगी, ज़्यादा नहीं। और इसे अच्छी तरह मिलाएंगे, एक तरह से गूंद जाए ये। आटा हमारा लगभग गूंद चुका है। इस स्टेज पर आकर हमें Kala namak डालना है। दोस्तों Kala namak ही डालें, सफ़ेद नमक ना लें, रॉक साल्ट जिसे बोलते हैं। और इसे साफ हाथों से इसे हम गूंदेंगे, जिस तरह हम चपाती या रोटी वगैरह के लिए आटा गूंदते हैं ऐसे गूंदेंगे। देखिए ऐसा गोला बनाकर इसे रख दें। ये ज़्यादा सख्त नहीं है ना ज़्यादा नरम है। इसको हम पाँच मिनट के लिए, लगभग चार पाँच मिनट के लिए रख देंगे। इतनी देर में हम अपना जो Sarson ka tel है हमारा, उसको गरम करेंगे। कढ़ाई गरम होने के बाद ही इसमें Sarson ka tel डालें।
तेल इतना हो कि बस जो हमारे पकोड़े हैं वह अच्छी तरह से इसमें डूब जाएं। आटा हमारा बहुत बढ़िया तरीके से तैयार हो चुका है। देखिए, आप दबाकर इसको, इसको देख सकते हैं। इसके बाद एक प्लेट ले लेंगे, कोई भी बर्तन आप ले सकते हैं बड़े आकार का, और हल्का हल्का इसको दबाकर ऐसे इस शेप में ले आएंगे। और अब हम इनके बनाएंगे पकोड़े, यानी कच्चे पकोड़े। आप कोई भी शेप दे सकते हैं इसमें, गोल, चकोर, आयताकार, किसी भी तरह की, लेकिन यह ज़्यादा मोटे ना हो, क्योंकि ज़्यादा मोटे हो गए तो यह अंदर से कच्चे रह जाएंगे। बहुत जल्दी बन जाते हैं ये। यह आकार हमारा ठीक है, ना मोटे हैं ना पतले हैं। इसे सभी उम्र के लोग खा सकते हैं, खासकर बच्चे तो बहुत ही पसंद करते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है, ज़्यादा गर्म ना करें, बस हल्की हल्की धुआं आने पर हम इनमें हमारे ये जो कच्चे पकोड़े थे ये डालेंगे और मध्यम आंच पर इन्हें पकाएंगे। बीच-बीच में मिलाते रहें और हमारे पकोड़े तैयार। देखिए, आप इसे नाश्ते में या दोपहर के समय कभी भी खा सकते हैं। और मेहमान आ जाएं तो जल्दी से बनाने वाली ये रेसिपी है। देखिए, बहुत ही देखने में लाजवाब। उसके बाद हम इसमें दोनों प्रकार की जो चटनी है हमारी वह डालेंगे, ग्रीन चिली सॉस और रेड चिली सॉस के साथ हम इसका अनुभव करेंगे। बहुत ही बढ़िया। आप मीठी चटनी भी ले सकते हैं जो आपको पसंद हो, और एंजॉय करें। तो मिलते हैं दोस्तों अगली रेसिपी में, तब तक के, तब तक के लिए बाय।